आपका स्वागत है रीना रसोई में आज मैं बनाने जा रही हूं मसाला चास आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें और हमेशा की तरह मेरी रेसिपी बसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन बटन जरू मिर्च, नमक, सिकाव जीरा, चाट मसाला और यह एक करीब के करीब धाई है एक कप के करीब आप देख सकते हूं सबसे पहले हम यह मिक्सी का ग्लास लेते हैं मैंने जो धनी और पुदेरी में की पतिया है मैंने इसे पहले धोके रख्य हुई है मैं इसे सबको एक मिक्सी के जार में डाल देती हूं मैंने यह दो पतियां रखिये गाड़ मिश के लिए अब मैंने धनिया, पुदीना और मिर्च, तीनों को इस मिक्सी के बावर में डाल लिया है अब मैं इसे चर्ण करूँ लिए, इसका अच्छे से पेस्ट बनाना है, अब आप देख सकतों ये पूरी तरह पिस गया है, अब मैं छाज बनाऊ लिए, सबसे पहले मैं ये धाई, इसके अंदर डालूगी, मिक्सी के जार में, एक कप पाने, और ये धनिये का भी इसी लिए, अब मैं इसे चर्ण कर लोगी, अब आप देख सकते हो, ये पूरी तरह मिक्स हो गया है, अब मैं इसे इस ग्लास में निकालूँगी, इसमें हम थोड़ा सिकावा जीरा, थोड़ा सा चाट मसाला, बिल्कुल चुटकी भर, और थोड़ा सा नमक, वो आप अपने टेस्ट के हिजाब से डालो, और इस तरह मिक्स करके, थोड़ा उपर से सिकावा जीरा, और इस तरह पूदीने की पत्यों के संद, आप सर्फ करें, आपकी पूदीना चाज बिल्कुल तयार है, यह बहुत ही गर्मियों के लिए अच्छी होती है, आप बच्चों को भी दे, बड़ों को भी दे, किसी को भी दे, और आपको मेरी यह रेसिपी आए, पसंद आए तो प्लीज, प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले, थेंक्य आपकी होती है.